कि दूस्तों नमस्कार एक बार फिस्टी स्वागत है आपके अपनी यूटुब चैनल दियोजी के ट्रिक्स में तो दोस्तों आप डेली जुकि टीन बजे यहाँ पर पीटी का मोडल पेपर सोल करने वाले हैं जुकि डेली क्लास यहाँ पर आपकी होती है ठीक है तो आप लो च 일ए चलिए मिल पा रहे हैं चलिए लाइक सेहर भी कर दीजिए वाई है ना पहले सेई सेहर है लाइक सेहर सभी लोग करिएगा और इसके बाद हम लोग लगा तार है यहाँ पर सौल करेंगे चलिए पहला कोशन आपके सामने दिया गया है कहरा आप से सत्पद ब्रामहड और तैत्री ब्रामहड के ब्रामहड बूल पाठ हैं यहाँ पर जो आप कंसर बनेगा बताएगा इन में से आप कंसर क्या हो जाएगा और ऐसो कोशन में कई बार आपको स्वाल भी कराया है जवाब इन में से क्या हो जाएगा चले यहां पर जो आपका अंसर बनेगा इनमें से वो आपका क्या हो जाएगा सत्पत ब्रामहण और तैत्री ब्रामहण के मूल पार्ट होते हैं आप समनेगा डी याद रिखे यजुर वेद इसका जो आप समनेगा यहाँ पर डी नमबर है राइट हो जाएगा यहाद रिखे यजुर वेद की दो साखाएं होती हैं एक क्रश्न यजुर वेद और दूसर होता है सुल्क यजुर सुकल यजुर वेद होता है तो यहाँ पर जो आंसर आपका है वो डी हो जाएगा अगला कोशन दिया गया है चलिए यहाँ पर देखे आपका जो अंसर है यहाँ पर टू नमबर में वो आपसन क्या हो जाएगा यहाँ पर बी नमबर जिसका भी आपसन आ रहा है विल्कुर राइट हो जाएगा 26 लाग 26 लाग इसका जो आपसन आ रहा है राइट हो जाएगा 26 लाग आगे बड़े कोशना आप से दिया गया है कि 1857 के विद्रों में सिपाईयों को किस कंपनी द्वारा बनाए गए कार्तूसों पर आपत्ती थी चलिए बताएगा कि 1857 के सिपाई विद्रों में सिपाईयों को किस प्रकार के या किस कंपनी द्वारा बनाए गए कार्तूसों पर आपत्ती थी इसका राइट अंसर इन में से क्या होज़ेगा चलिए राइट अंसर आने शुरो गए यहाँ पर देखे काफी लोग जवाब दे रहे हैं और इ इस्थापित के संगठन में मैलाओं के खिलाप नकरात्मा करमपराओं पूर्वा ग्राहों और प्रताओं को हटाने का प्रयास किया गया तो यह कौनसी संगठन है अर्था कौनसी संस्ता थी यहाँ पर जवाब दिना है आपका जवाब इन में से क्या होज़ेगा जिए बि करती क्या 1875 में त्यादर के 1875 में स्वामी देनन सरसुति ने जो कि एक समाज की स्थापना किया था वो आरिस समाज था ठीक है यहां पर जो आपका अंसर बनेगा सुरी कि फ्रिंटी यह नहीं होगा दूसरे कोई अप्सन है आत्मी सबाई बैई 1815 में जो आपका दिया बैई यहां पर दिखे आत्मी सबाई है यहां पर आपके 1815 में आत्मी सबाई थी क्योंकि यह वाला जो आथा दूसरा आपका समय है यहां पर 1815 में राजा राम मोहन ने राय ने आत्मी सबाई किया था ठीक है आत्मी सबाई वहीं पर जो आपका कह सकते हैं कि आरे समाज है आरे स तो देट के अंसार आपको आपको जाना है यहaam पर डवाला राइट हो जाएगा यहां पर आगे बढ़ते हैं को स्विला पूछा गया है अच्छा इस डेट को भी आपर देख लिए ये जो दिया गया है फ्रांतिकर सोसाइटी ये का भी स्थापी थुई थी ये 1915 में स्थापी थी कब 1915 में तो चारो डेट आपके यापर किलियर हो गए ये जो आपका 1915 है ये आपके नियू यार्क में इसकी स्थापना की गए थ तक भारत के द्चिनि बाह्ग पर शासन नहीं किया या पर 5 कास को छेगा बद़ियाओ नमबर के बात क्या है तो आप्सनों का सी नमर याद रहे कि राजकोत्त होज lotus का राक div आगला दिया गया है बंबई में अखिल भारती व्यापार संग कांग्रेश का जो इस्थापना हुई थी वो आपकी काव हुई थी चलिए यहाँ पर जो अंसर आपका 6 नंबर है तो 6 को आप्शन में सिख्या हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर याद रिखे आपका 6 को आपका 6 उल्गुलान अर्थाद महाविद्रो किसे जुड़ा था यहाँ पर जो आप दिजेगा यहाँ पर जो आप दिजेगा चलियए हुआ रिखेगा कि महाविद्रो इसका जो होता है महाविद्रो होज़एगा महाविद्रो जोड़ा है ओप्सन क्या बनेगा यहां पर आपका डू होज़एगा ठीक है चलिए आगे बढ़ते कोशन दिया गया है करेकरेखा निम्लिकित में आपके जाती है आपके जाती है और आपके मिजोरम से भी जाती है हना लेकिन असम से नहीं जाते हैं दोस्तों हमने बताया था जब भी करकर रिखा वाला कोशन आएगा तो या तो आपको उत्तरप देश दिया जाएगा हाना कि कहां से नहीं गुजरती है उत्तरप देश है या तो आपको असम हो गया उड़ी सा हो गया इनसे देते हैं क्योंकि लगबग यह पास में स्वाला को पूछा गया है तो यह पर क्या दिया थे हैं यह पर क्या दिया गया है यह पॉइंट आपका क्या सही दिया गया है क्या यहाँ पर पॉइंट सही दिया गया है पहला तो आपका सही हो गया दूसरा दिया गया है अहमदाबाद मिल मुरार जी दिसाई तो यह आपका गलत दिया यहाँ भाई गांधी जी आपके थे हागी नहीं खेडा जिलो में किसा आपर दिया गया है 21 दिसंबर सन 1600 को किसने एक रायल चार्टर आर्थात राज की अधिकारपत जारी कर ब्रिटिश इस इंडिया कमपनी को पूर्वी देशों के साथ ब्यापार करने का एक अधिकार प्राप्त हो गया था देखे आपका 10 समर में जो आपका हो जाएगा रानी 52 दच्षिण में है कहलाता है तो देखे याप पर हम लोग क्या करेंगे एक अच्छांस गलोब बनाएंगे कह रहा है अच्छांस का एक ब्रत जो प्रत्वी के भूमत द्रेकी सता से यहाँ पर दच्षिण में इसका मतलब आपको यहाँ पर 52 वाली यह रेखा है ठीक है कोशन दिया गया है निमने कितमे से कौन सविकल्प भारत में आनुवांसिक रूप से संसोधीत एवं वानिजिक तोर पर सर्वथम जारी पौधा है यहाँ पर अंसर क्या होजेगा चरे 12 नंबर के अगर बात की जाए तो 12 ओप्शन क्या होजेगा यह बीटी का पास है हमने सप कशन में पाजाने वाले जिवाड वेस लिस की द्वार निकाल कर निरमित किया गया है ओम सम और आुप कि अगया है नेमनिकित में से कौन सी नदी खंबात की घाड़ी में नहीं मिलती है यहाँ पर जवाब क्या हो जाएगा चलिए यहाँ पर देखे आपका तेरा नमर में ऑप्सन क्या हो जाएगा यहाँ पर सी नमर कोई ना तेके क्या यहाँ पर कोई ना कह रहे है कौन सी नदी खंबात क की खाडी में नहीं गिरती है लेकिन कोई ना नहीं है ऑप से आप अपसी नंबर हो जाएगा अगेला दिया गया है मेघाले की पठार की सबसे पूरने पठार की सबसे पूर्णा की सबसे प komme intersection varit या पर कौन की मैध सबसे कि यहां पर का कौन Сबीमницե Demiर 1522 내용 per और यहां पर खासी, जैनती, गारो, यह समधा के लोग निवास करते हैं, तो यहां पर जो जवाब हो आप संटी नंबर हो जाएगा, आगे बड़ी एक कुशन दिया गया है, कि भूटिया जन्जाती जो अपनी पारंपरिक भविता कला और पाक सहली के लिए ब्यापक रूप कि राज में पाए जाती है, कोरष्चन नंमर 15 बताना है, क्यारा आप से कि भूटिया जन्जाती, जो अपनी पारंपरिक भविता कला और पाक सहली के लिए ब्यापक रूप से जानी जाती है, किस राज में पाए जाती है, यहां पर पंदरा नंमर में option जो पनेगा, क्या हो पर जवाब देना है यहां पर जवाब गलती नहीं होना चीए क्योंकि सायद ऐसा कुश्चन या ऐसा मोडल पेपर एक बार हमने आपका डी नमबर रिखेगा NNPFC जो आपका दिया है इसे भारत में राष्टी आयप राया का जाता है तो आपसे क्या बनेगा यहाँ पर बनेगा आपका D-Number हो जाएगा यहाँ पर आगे बढ़ते हैं कहरे निम्निकित में से कौन से दिस का संसार में धान उत्पादन में दूसरा इस्थान है यहाँ पर दिखो आपसे पुछा गया धान उत्पादन अब आप ही बताएगा कि धान उत्पादन में जो दूसरा इस्थान है वो किसका है 18 नंबर के अगर बात किया जाए तो आपका जवाब हो जएगा पर डी नंबर भारत हो जाएगा क्या हो जाएगा दोस्तों भारत जिसका उप्सन आ रहा है बिल्कु राइट हो जाएगा भारत हो जाएगा आगे बड़ी एक कुश्चन आपसे दिया गया है 2011 की जनगर्णा के अंसार उत्तरब देश का सबसे अधिक जनसंख्या वाला सहर इनमें से कौन सा है चलिए यहाँ पर जवाब देना है आपका जवाब इनमें से क्या हो जाएगा सबसे अधिक जनसंख्या वाला आपसे सहर पुछा गया है उन्य संबर का ऊप्सन बने गा, आपका ये नमबर याद रिखेगा, कानपूर हो जाएगा, आगला आप से यापड़ दिया गया है, क्या आप से NREGP का पूंद रूप क्या है, यापड़ बी संबर जाब देना है, आपका सही जाइगा, तो देखें बी संबर के अगर बात क का कौन सा अनुचेद कानून के समझ समानता प्रदान करता है आपका जो अंसर होगा यहां पर राइट अंसर क्या होज़ेगा तो चलिए फिर जल्दी से लोग करिए देखिए काफी लोगों के जवाब यहां पर आ रहे हैं और आपका जो अंसर बनेगा क्या बनेगा चले एक क्याराय मौलिक कर्तब्यों से समधित अनुच्छी दिक्यावन का एको समिधार में द्वारा सामिल किया गया था देखे 22 अंबर का जवापसन दिया गया है क्या होजएगा 22 को आपका होजएगा ए नमबर याद रिखे ए नमबर इसका राइट होजएगा 22 समिधान संसुदंद्वरा इससे आपका समिल किया गया था तो जवाब यहापर क्या होजएगा यहाँ पर अंसर आपका यह होजएगा किलियर है और यहाँ पर आगे बढ़ते क्वशन आपस दिया गया है अगला प्रसंदिया गया है कि पंचायती राजबियोस्ता को तहत ग्राम सभा सदस से कौन होता है मतलब ग्राम सभा का जो सदस से होता है वो कौन होता है यहाँ पर जवाब दीजे आगे बड़े ये कुशन दिया गया है क्या रहा है निम्निकित में से कौन सी हिमाली नदी तंत्र की नदिया है हिमालाई से निकलने वाली नदिया यहाँ पर 24 समर में क्या हो जाएगा तो चलिए यहाँ पर दिखो दिया गया है कावेरी तो कावेरी है क्या कावेरी तो नहीं होगी यहाँ पर गंगा दिया है ब्रह्मपुत दिया है और आपकी गोदावरी दिया गया है चलिए अब आपके सामने जो आप्षन दिया है आप्षन के अमसार यहाँ पर सोर करिए भई अपने जो है एक नया करेक्ट करने वाले हैं यहां पर देखे है सेकेंड और थर्ड ठीक है सेकेंड और ठीक है और लग 보고 है कि मिस्प्रिंट हो गया ताइपिंग में हम इसश्वाсем क्या हो गया है इस वजह से क्योंकि आर लगा इस दो ह्था ०ॉट आपर देखें जो आपकी गंगा नदी आ और आपकी ब्रंपुत नदी आँ यह हिमालई Multisily क्या बनेग यहां पर आपका यह नंबर हो जाएगा इस हिसाब से आप लोग ए नमबर बना लीजे, हमने बता दिया है, ओप्सन बनाने के बाद हमने यहाँ पर सही किया है, ठीके? और इसे द्रवता अनपात भी कहा जाता है और अप्सन जो बनेगा वो आपका अभी नमबरें राइट हो जाएगा आगे बड़ी एक कोशन दिया गया है कहा रहा है यदि एक जीव विभाजन के एकल तल में दो समान टुकडों में काटा जा सकता है तो उस जीव को क्या कहते हैं यदि एक जीव विभाजन के एकल तल में दो समान टुकडों में काटा जा सकता है तो उस जीव को कहते क्या है 26 समबर में यहाँ पर देखे डी हो जाएगा दूई पास्विक समिती प्रिक्रिया के दौरान दूद को लगबग गरम किया जाता है दोस्तों यहाँ पर आपको 27 समबर है 27 समबर में उप्शन क्या हो जाएगा तो देखे इसको लगबग आपको 65 से 70 डिगरी सिंटी ग्रेट तक गरम करना है यह मॉडल पेपर हुआ नहीं है कुछ कोशन आपके हैं जो कॉमन मिल रहे है ऐसा लग रहा था कि यह मॉडल पेपर आपका सोल कराय जा चुका है लेकिन ऐसा नहीं है ऐसा नहीं है मॉडल पेपर आपका सोल नहीं कराय गया यह वाला लेकिन कुछ question है जो कि आपके comment ज्यादा मिलना है वही language मिलना है कि नहीं तो देखे यहाँ पर जो आप concern इन में से क्या हो जाएगा चले यहाँ पर देखे आपका 27 संबर आपका 27 संबर में क्या हो जाएगा 27 संबर में कौन सा एक अगनी सामन का उधारण है यहाँ पर देखिए 88 संबर में option क्या हो जाएगा 88 संबर में तो यहाँ पर यह देखिए CO2 क्या है CO2 जिसका option है यहाँ पर सी नंबर हो जाएगा CO2 जिसका अंसर राइट हो जाएगा चले आगे बढ़ते question आप से गलाप पूछा गया है यहाँ पर दिया गया है निमनिकित में से कौन सा एक भौतिक परिवर्तन है कौन सा एक भौतिक परिवर्तन है भौतिक परिवर्तन की पैंचान करना है चले 29 संबर लोग करना है चले सही जवाब क्या हो जाएगा भई देखिए आप पर 29 संबर में जवाप सन दिया गया है क पर पिंगलेगा तो कोई नया पदार्थ बनेगा क्या भई नहीं बनेगा यहाँ पर देखिए ओप्सन डी निमबर इसका राइट हो जाएगा डी निमबर आगे बड़ी एक कुर्शन आप से दिया गया है निमने कि तमेसे कौन सा एक सूर के लिए उदारन नहीं है कौन सा ए हरणी बन जाते हैं जब तक आपको याद ना दिला जा के लिए बहांके रह गयें हैं सबी लोग लाइक से जरू कर दीजेगा जितने लोग हैं जल्दी से कर दीजे चले देखे यापर तीस संबर आपसे यापर दिया गया है कैर आपसे कौन सा एक सोर के लिए उधारण नहीं है तो चले फिर जवाब दीजे तीस संबर में यहां पर दिया गया है विश्पोर्ट से दोनी सही है कारखानों से दोनी ये भी सही है वहानों सुधनी ये भी सही है फिर यह संगीत वादियंत्रों से दोनी तो संगीत वादियंत्रों से उतनी जादा दोनी नहीं होती है लेकिन हाग कभी कभी दोनी हो जाती है जब आपकी नीन्द पूरी ना हो और पडोस में धोलक बज रही हो तो फिर आपको उसका विश्वर बहुत खतरनाक लगता है ठीक है ना तो यहाप पर क्या हो जाएगा अंसर आपका डिनमबर है राइट हो जाएगा ठीक है ना चले आगला कुशन आपसे यहापर दिया गया है क्या आप है यहाँ पर खनीज दिया गया है और खनीज समाप्त होने योग हैं यह तो आप लोग जानते हैं मतलब यहाँ पर समाप्त होने योग कि खनीज आपके कहीं ने कहीं समाप्त होने योग इसको थरी कर लीजे सोर उर्जा यह समाप्त होने वाले हैं यह समाप्त नहीं हो सकता ना यहना यहां पर 4 हो जाएगा, और बाजो गेस जो आपका है, यह होँद मिथीन और करोन डाइकसाइटरेगाँ, यह पर क्या हो जाएगा, यहां पर 2 हो जाएगा, गलीक से क्या होता है, वरसा होती है, तो इस प्रकास तक को लगाना था, तो दिखें कि आप सम Manuel आफ 3421 3421 जो की option क्या है इनमबर आपका right हो जाएगा अगला है निम्निखित में सिक इसको प्राता कालीन सांतिस्थल का जाता है तो देखें हमने आपको static gk में पढ़ाया था कि प्राता कालीन सांतिक का दिसक इसक आ जाता है तो यह का जाता है आपके आपका जवाब क्या हो जाएगा तो यह आपके धनुस कोड़ी से शुरू होता है भारत के अंतिम छोर धनुस कोड़ी से प्रारम होता है और यह तमिलाडो भारत के दच्छन के पूर्वी तड़के किनारे आपका बसा हुआ है आगला कुशन दिया गया प्रिकास से आपका बनेगा मिलान तो आप लोग मिलान करिए देखे क्या सही बन रहा है दो, एक, चार, तीन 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 देखे आप्सन मिले गया है यहाँ पर सी नमबर है अगला है काजी रंगा किसके लिए पिसिद्ध है काजी रंगा किसके लिए पिसिद्ध है 35 नमबर देना है सन सिटी का आ जाता है दच्छी नाफरीका को कहते हैं जापान मत लगएगा निकलते हुए राज जो आपका सूरे है उसको हम जापान कहते हैं ठीक है तो यहाँ पर आपको लगाना है डी नमबर दच्छी नाफरीका बताना है डी नमबर लगाना है चलिए आगला कोशन दिया लगया है दुख देखे अग्रणी उत्पादकों का सही और रोही करम कौन सा है तो देखे यहां पर सबसे पहले तो भारत ही हो जाएगा फिर यहां पर सुनिया पर मेंगा बी नमबर मतलब जो भारत है आपका पहले इस्थान पर है आगे बड़ी एक क्वेशन दिया गया है विलुब्त होने वाली परजातियों की सुची बदता होती है यहां पर 18 समबर में क्या हो जाएगा तो 18 समबर के अगर बात करें तो rate डाबुक में किस में ? तो rate डाबुक में यहां पर जवाब का जवाव है और आयुखा वैथ जावब हो आपका बी नमबर है राइट हो ज बारा ग्राम हो जाएगा अगर आप से यहां पर दिया गया है निम्निखित नगरों में से कौन राष्टी राध्धानी छेत्र में वस्ती थे यहां पर 40 संबर में और 40 कॉप्शन बताएं क्या हो जाएगा चले इसमें से आपको सही कूट आपको करना है कूट के इसाप से आते हो कौन आते हैं तो देखे इन में से हैं और नीवाला दिया गया था हना दो तीन-चार का जनका कि सीका जाता है विटामिन सब्दका जनक कौन से एक जवाब हो ज़ेगा ड नमबर याद रिखेगा की कासी मीर फंक मदलब यहाँ पर फंक थे आपका जवाब हो ज़ाएगा यहाँ पर D-NOBर राइट हो ज़ेगा फंक हो ज़ाएगा आगे बड़ी एक कोशन आप से गलाप कोचा गया है कि अगला कोशन दिया गया है कि अगला कोशन दिया गया है कि आप से सीमान्त गांदी के नाम से किसे जाना जाता है शीमान्त गांदी के नाम से किसे जानते हैं यहाँ पर जवाब दीजे आपका जवाब इनमे से क्या हो जाएगा सभी को जवाब देना है यहाँ पर खान अबधुल्गफार खान जिसको आपसन भी नंबर आ रहा है विलको राइट हो जाएगा और अगला कुछन दिया गया है जेनो साइड अर्था नरसंहार सब दौरा गढ़ा गया था नरसंहार सब जो है ये किस की दौरा गढ़ा गया था ये पूछा गया है तो दोस्तों यहांपर जो आपका अंसर राइट हो जाएगा इनमें से बनेगा 45 में भी राफिल लेमकिन के द्वारा राफिल लेमकिन जो आपसे ने यहाँ पर बी नमबर राइट हो जाएगा यहाँ पर अगला कोशन आपसे दिया गया है कि सत्य के साथ मेरे प्रियोग की रचना जो किया है वो किस ने किया है जवाब क्या हो जगा, एट नस्वर आपका एट हो जगा, भारत की पहली मेला मुक्चुनों आयुक्तिन्योंे से क्या से चले भई, क्लास में बड़ा अनंदार आये, क्या बात है भई लड़ू बट रहे हैं क्या ग्लास में भई काभी लोग हंस हंस रहे हैं लड़ू बट रहे हैं क्या भारत की पहली मैला मुक्चुना आयुक तिनमे से कौन से हैं यहाँ पर ज्वाब दीजे महाँ भारत का अंगरीजी भासा में ने उन्वात करने वाले पहले भारती कौन थे ? चलिए यहाँ पर ज्वाब देना क्या हो जाएगा ? चलिए बड़ एक पूछनाअप तर्छिलाप पुछा गया है ? पहले भारती कौन थे तो माँ भारत कंगरीजी करने वाले प्रिथम भारती थी किसु औरी मोहन गौली आपसने बी नमबर होगा ठीक है बी नमबर इसकराइट हो जेगा अगरा कुछ नाप से दिया गया है नेमी खित में से कि समू को एसी आई नाटो कहा जाता है कि समू को एसी आई एसी आई नाटो कहा जाता है यहां पर जवाब दीजेगा आपका उन्चा संबर में उप्सन हो जगा सी यादर के चतुर भुज सुरच्छा संवाद क्या चतुर भुज सुरच्छा संवाद समू का यह आपका है जिसे नाटो का जाता है यादर के C.I. नाटो का जाता है अगला दिया गया है संयुक तराष्ट द्वारा सूचना तक सारव भौमिक पहुच के लिए अंतराष्टी दिवस हर साल कम मनाते हैं चलिए यहाँ पर जवाब देना है आप कंसर यहाँ पर क्या होजेगा कहराब से कि पूछा गया है पित्रा देश में संदी कौन सा है पित्रा देश में संदी कौन सा है चीहत्ता नंबर में तो चीहत्तर कॉप्शन में से क्या होजेगा पित्रा देश में जो संदी होगी वो कौन सी हो जाएगी चीहत्ता नंबर में जवाब होजेगा यहाँ संदी होजेगा यहां संद्य हो जाएगा पित्रदन आदिस हो जाएगा अगला कोशन दिया गया है इन में से मदिरा का परयावची कौन सा नहीं है इन में से मदिरा का परयावची कौन सा नहीं है देखे 77 के अगर बात किया जाए तो यहां पर देखे सुरा होता है मद होता है मद होता है लेक भी नफान में होना होना है जिसे किसी बात या कि सी वस्तिक ना हो जाएगा ओर यहांपर यहां दिक वर्षा होना ऑपसंट भी नम्बर राइट हो जाएगा ठीक है ना और यहाँ पर अत्यदिक अगर सूखा आ जाए तो क्या का जाता है इसे अकाल कहते हैं क्या बोलते हैं अकाल का जाता है याद रिखे अकाल बोलते हैं जब अत्यदिक सूखा हो जाए तब इसे अकाल कहते हैं ठीक है और अत्यदिक विचार किया जाए तो अत्यदिक विचार नहीं बोलत ठीक है ना राजा का रानी समराट का समागरी और राजन का रागरी ठीक है तो यहाँ पर अनसर आपको बताना है कौन सब भी नंबर राजा का रानी होता है राजन का रानी मत कर दीजेगा ठीक है यहाँ पर अनसर भी हो जाएगा और इसके बाद आगे बढ़ते हैं कोशना आ पहरत का पहला राजी कोन बना है तो देखे आपका जवाब हुझेगा कॉन हीमाचर प्रदेस हुझेगा हीमाचर प्रदेस हैं आगला आपसे दिया गया है कि भारती रेलवे द्वारा भारत गौरो योजना के तहत पहली निजी ट्रेन किसके भी चलाए गई है तो याद रिखेगा आगला है बालिका पंचायत को शुरू करने वाला भारत का पहला राज कौन है तो यहाँ पर याद रिखे गुजरात हो आगला दिया गया है कि भारत का पहला क्रिसी भूमी मूली सुचकांग की संस्थान द्वारा लांच किया गया है यह भारत का पहला क्रिसी भूमी मूली सुचकांग है और यह भारती प्रबंधन संस्थान एमदाबाद की द्वारा यह लांच किया गया है आगला दिया गया है अगला दिया गया है कि भारत की पहली मैला लड़ाकू हिलिकॉप्टर पाइलेट कौन बनी है तो यादर कि भारत की पहली मैला लड़ाकू हिलिकॉप्टर पाइलेट है जिनका नाम है कैप्टन अविलासा पाठक ठीक है कैप्टन अविलासा पाठक हो जाएगा अगला दि अगला आख लिया गया है कि हिमालीयन वर हैं ईके सनक्षिया से अधिक दर्जी की गई है थ Already थे गाउन व्रहोस्का क्योंतों मिस्वालि पाहली भारति शिर्य पढन ये पहली भारती लेका है इनका नाम है गितांजिल सिरी कौन है गितांजिली सिरी हैं अगला आप से दिया गया है किस बाल्टिक देश में भारत पहली बार दूतावास खुल रहा है किस बाल्टिक देश में भारत पहली बार दूतावास खुल रहा है बावन को अप्शन में स इसका पहला देश कोन बना है चले बताजीगा यहां पर जो अनसर बनेगा राइट क्या वज़ेगा कि कोविड Uhm घॉल्ए ब्लू वर्ड का नया स्ट्रेश ह governo इस हैं तो ःट thriller lt का नया स्ट्रेश है है H3 N8 का पहला मानो सरच्छन है यह आपका है चीन अगला है मालद्यूप ने किस देश के साथ सही क्रूप से पहली बार नेविगेशन चार्टर का अनौरण किया है यहाँ पर अंसर क्या हो जाएगा तो यहाँ पर जो अंसर बनेगा भारत हो जाएगा अगला दिया गया है क इसका नाम है क्या नेक्सो क्या नाम है नेक्सो हो जाएगा अगला है जंगली जानवरों को कानूनी अधिकार देने वाला विसका प्रथम देश कौन मना है तो दोस्तों यादर के जंगली जानवरों को कानूनी अधिकार देने वाला विसका प्रथम देशन में से कौन सा है यहां पर क्या होजेगा चले यहां पर क्या होजेगा भई यहां पर होजेगा आपका экuador ठीक है Viktuador, अच्छा कोश्चन इनोड करेगा अगला एसिया के सबसे बड़े बोध थीम पार्क का गातन किस राजिमी किया गया है यहां पर जाए सकते हैं आपका अंसर कीन में से क्या हो जाएगा कि यह एसिया का सबसे बड़ा बहुद थीम पार्क है और गटन के स्राज में तो आपके तेलंगाना में किया गया है कहां पर आपके तेलंगाना हो जाएगा तेलंगाना अगला है कि किस देश में विष्ट का सबसे लंबा संस्पेंसन पूल आर्थाथ स्काय विरीज जो कि 721 परेटों के लिए खोला गया है यहाँ आपके चिक गड़राज जिमें कहाँ पर आपके चिक गड़राज हो जाएगा अगला आपसे दिया गया है विस्का सबसे लंबा कांच वाला विरिज जो की ग्लास बाटम विरिज है एक इस देश में आम लोगों के लिए खोला गया है यहाँ पर क्या होज़ेगा तो आपके वियत नाम में है का पर यह वियत नाम है आद रिखेगा चाइना मतलगा दीजे चाइना ने लगा यह वियत नाम है यह विस्का सबसे लंबा कांच वाला विरिज है अगला है विस्क की सबसे बड़े इलेक्ट्रिक थ्री वीलर फैक्ट्री की स्राज में इस्थापित की जा रही है तो यह आपके तिलंगाना में और अगला आपसे यहाँ पर दिया गया ह तो आपके सिंकुल दर्राप किया है और अगर आप से दिया गया है कि किस देश ने दुनिया के सबसे बड़ा पेट्रोलिया मनसंधान के इंद बनाने की घोशना किया है यहां पर क्या हो जाएगा तो इस प्रकास से आज की किलास से रखते हैं